हरे कृष्ण राधे राधे। फागुन शुक्ल की द्वितीया को फुलेरा दूज के नाम से जाना जाता है और इस पूजा में सबसे ज़्यादा फूलों का और रंगों का महत्व होता है। फुलेरा दूज को फागुन का सबसे शुभ और धार्मिक दिन माना जाता है। इस दिन से भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी के साथ में फूलों से और रंगों से होली खेल करके होली की शुरुआत हो जाती है। तो सबसे ज़्यादा हमें इसमें फूलों की आवश्यकता होती है। आप तुलसी की मंजरी भी ले सकते हैं, तुलसी के पत्ते भी ले सकते हैं इस पूजन में। तो जो भी मिल जाते हैं आप फूल ले लें और साथ में हमें आवश्यकता होती है भगवान श्री कृष्ण और राधा जी की एक विग्रह की या मूर्ति की या तस्वीर की। तो इस पूजा में दोनों का साथ में पूजन किया जाता है। यानी कि अगर आपके घर में लड्डू गोपाल है तो आप अगर किसी आपके फ्रेंड के पास में राधा रानी हो तो आप उनको साथ में रख करके ही इस पूजन को करें। ये जो पूजन है इसमें दोनों का साथ रहना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। तो सर्वप्रथम हम स्नान कराएंगे, साधारण जल से स्नान कराएंगे, उसके बाद में हम पंचामृत से स्नान कराएंगे। तो अगर आपके पास विग्रह नहीं है तो आप तस्वीर का भी पूजन कर सकते हैं। और तस्वीर भी नहीं है दोस्तों तो आप मंदिर में जाकर के पूजन करें। और फुलेरा दूज के दिन भगवान श्री कृष्ण और राधा जी का पूजन करने से आपसी संबंध, पति पत्नी के बीच के संबंध या फिर आपके जो भी संबंध हैं आपसी, जैसे कि आपके फ्रेंड सर्कल है जो भी है, बहुत ही ज़्यादा मधुर हो जाते हैं। आज के दिन भगवान श्री कृष्ण को बांसुरी और मोर पंख अर्पित करना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा शुभ रहता है। दोस्तों इस दिन का प्रत्येक क्षण शुभ होता है और ये एक दोष मुक्त तिथि मानी जाती है। अबूझ मुहूर्त होता है और कोई भी ऐसा कार्य, शुभ कार्य बिना मुहूर्त देखे आज के दिन किया जा सकता है। जिनकी शादियां नहीं सूझ रही होती हैं वो इस दिन विवाह कर सकते हैं। प्रेम, उत्साह, उल्लास, रंगों, सुगंध का दिन होता है। आज के दिन भगवान श्री कृष्ण और राधा की लीलाओं का गुणगान करना चाहिए और इस दिन गुलाल ज़रूर अर्पित करना चाहिए, इत्र की सेवा देनी चाहिए। तो देखिए हमने स्नान करा दिया है, बाद में हम शुद्धोदक स्नान, साधारण जल से स्नान करा करके दोनों विग्रह का अच्छी प्रकार से श्रृंगार करेंगे। और फुलेरा दूज पर भगवान श्री कृष्ण और राधा जी की पूजा करने से जो हमारे वैवाहिक जीवन में मधुरता बनी रहती है, विवाह में आने वाली अड़चने जो होती हैं वो भी समाप्त हो जाती हैं। तो आज के दिन राधा रानी को आप श्रृंगार भी ज़रूर अर्पित करें, नहीं तो आप श्रृंगार तो अवश्य रूप से करें। राधा रानी का अच्छी प्रकार से उन्हें देखिए नए वस्त्र कोरे पहनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। जो पूजा के आपके पुराने भगवान जी के वस्त्र रखे उन्हें भी पहना सकते हैं, आप चाहें तो नए वस्त्र भी ला सकते हैं भगवान श्री कृष्ण के लिए। दोस्तों ये त्यौहार जो है बहुत ही ज़्यादा शुभ और कल्याणकारी होता है, प्रेम का दिन होता है। जो भी आपके प्रियजन हो उनको आज के दिन आप फूल ज़रूर भेंट करें। तो देखिए हमारी राधा रानी कितनी सुंदर लग रही हैं, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसी लग रही है। तो यहाँ पर हमने विराजमान कर दिया है भगवान श्री लड्डू गोपाल जी को भी और साथ में युगल सरकार को भी। तो देखिए एक दीप प्रज्वलित कर लेंगे।
धूप दीप दिखा देंगे और टीका करेंगे। इस दिन मथुरा और वृंदावन में फूलों की विशेष होली खेली जाती है। ठाकुर जी का फूलों से श्रृंगार किया जाता है और माना जाता है कि इस दिन भगवान श्री कृष्ण और राधा जी के साथ होली खेलना शुरू कर देते हैं। और आज भी गांव में इस त्यौहार को बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन गांव के बच्चे फूलों को तोड़ करके इनकी रंगोली बनाते हैं। गांव की लड़कियां एक जगह इकट्ठा होकर के सज संवर के एक दूसरे पर फूल फेंक करके फूलों से होली खेलती हैं। तो फूलों का ये त्यौहार होता है क्योंकि दोस्तों इस मौसम में चारों ओर फूल ही फूल खिले हुए रहते हैं, बहुत ही सुहावना मौसम रहता है। तो इस दिन इस प्रकार से हमें भगवान श्री कृष्ण और राधा जी की पूजा अवश्य रूप से करनी चाहिए। देखिए, टीका करने के बाद में हम तुलसी दल अर्पित कर देंगे। और आज के दिन आपको भी चटकीले वस्त्र पहनने चाहिए, पीले, गुलाबी, चटकीले, एकदम से खिले खिले रंगों के आप वस्त्र पहने और सात्विक भोजन ग्रहण करें। व्रत आदि इस दिन नहीं रखा जाता। सुबह 10-11 बजे के करीब आप इस पूजन को कर सकते हैं। स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद में जब तक आप पूजन करें हो सके तो तब तक आप कुछ ना खाएं, बाकी दिन में सात्विक भोजन कर सकते हैं। और राधा कृष्ण जी को देखिए फूल ज़रूर अर्पित करें, फूलों की वर्षा करें। और यहाँ पर फूल आप डेकोरेशन भी कर सकते हैं, फूल बंगला सजा सकते हैं। जैसा भी आपके पास समय हो, सामर्थ्य हो, आप उस प्रकार से इस त्यौहार को मना सकते हैं। दोस्तों लास्ट ईयर भी मैंने एक वीडियो डाला है इस विषय से रिलेटेड, फुलेरा दूज की पूजा मैं जैसे मैंने की थी उसका वीडियो डाला है, आ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं विस्तृत जानकारी के लिए। देखिए फूल अर्पित करने के बाद में हम यहाँ पर जो भी मौसमी फल आपके पास उपलब्ध हो वो आप भोग स्वरूप लगा दें और इसके बाद में जल का भोग लगा दें। और यहाँ पर देखिए मिठाइयाँ, जो भी आपके पास मिठाई उपलब्ध हो वो आप भोग लगा सकते हैं, माखन मिश्री का भोग लगा सकते हैं। बाकी जो भी आप भोग लगाएं उसके ऊपर तुलसी दल आप अवश्य रूप से डाल लें। तो यहाँ पर मिठाइयाँ हैं, माखन मिश्री है, पंचामृत का हमने लगाया है भोग, और आप चाहें तो खीर का भी भोग लगा सकते हैं। तो बहुत ही शुभ रहता है दोस्तों। आज ही के दिन से होली की शुरुआत हो जाती है मथुरा और वृंदावन में। इसके बाद में हम कपूर से आरती करेंगे, प्रार्थना करेंगे कि हमारे जीवन में भी इसी प्रकार से रंग और खुशियाँ सदैव भरी रहें। और जो भी कोई आपके प्रियजन हो आज के दिन उन्हें फूल अवश्य भेंट करें। आज के दिन भगवान श्री कृष्ण और राधा जी को गुलाल ज़रूर अर्पित करें, राधा रानी का श्रृंगार करें, उनको श्रृंगार की सामग्री भेंट करें, रंग बिरंगे फूलों से राधे कृष्ण का श्रृंगार अवश्य करें। भगवान श्री कृष्ण को बांसुरी और मोर पंख ज़रूर अर्पित करें। बहुत ही शुभ दिन और मंगलकारी दिन होता है। अगर घर पे पूजन इस प्रकार से नहीं कर पा रहे हैं चौकी लगा करके, तो आप अपने घर के मंदिर में कर सकते हैं, नहीं तो बाहर मंदिर में जा कर के भी राधे कृष्ण का पूजन कर सकते हैं, उनको ये सामग्री आप भेंट कर सकते हैं। तो आपके जीवन में आनंद और सुख ही सुख होता है। फुलेरा दूज के दिन हमें इस प्रकार से राधे कृष्ण का पूजन अवश्य करना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखें। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हुए नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।